तो जयपुर के लोगों की राय मिली जुली रही। उत्तर प्रदेश आपको ले चलते हैं, जो कि देश का सबसे बड़ा राज्य है। यहाँ लोकसभा की अस्सी सीटें हैं। देश में सवर्ण बहुल सीटें भी सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश में है। तो ऐसे में सवर्ण आरक्षण यानी मोदी का मास्टर स्ट्रोक यूपी पर क्या असर दिखाएगा, ये जानने के लिए हमारे संवाददाता उमेश पाठक ने लखनऊ विश्वविद्यालय के छात्रों से बात की।
गुजरात में आज से सामान्य वर्ग के लिए आर्थिक आधार पर आरक्षण का कानून लागू हो गया, लेकिन उत्तर प्रदेश के लोग क्या सोचते हैं, लखनऊ के लोग क्या सोचते हैं और खास करके जो युवा है वो क्या सोच रखते हैं, इस, इसको जानने के लिए हम इस समय लखनऊ विश्वविद्यालय में हैं, जहां तमाम छात्र हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं कि वो इस विषय पर क्या सोचते हैं। आपको क्या लगता है कि उत्तर प्रदेश में भी इस तरह का कानून लागू होना चाहिए जिसमें आर्थिक रूप से जो कमजोर लोग हैं उनको आरक्षण का लाभ मिले?
क्योंकि आरक्षण होता है वो आर्थिक रूप से लागू नहीं किया जा सकता, वो सामाजिक दृष्टि से आरक्षण संविधान में दिया गया। इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ में नौ जजों की बेंच ने सीधे कहा था जो दस परसेंट आर्थिक आधार पर आरक्षण को रद्द कर दिया गया। पर ये सरकार को जब चुनाव को दो हज़ार उन्नीस को मद्देनजर रखते हुए जो उन्होंने लॉलीपॉप, वो सवर्ण वर्ग को लॉलीपॉप मुंह में निकाल के उन्हें मुंह में लॉलीपॉप दे दिया है, इससे कुछ नहीं होने होगा।
आपसे जानना चाहेंगे, आप क्या कहेंगे कि यूपी में भी लागू होना चाहिए?
सर लागू तो होना चाहिए, लेकिन आज से अब लागू करने का कोई मतलब तो है नहीं। अब तो चुनाव आया तो अब लागू करके आप पहले तो भी तो लागू कर सकते थे। तो इससे लागू करने को तो लागू करिए करें, लेकिन आर्थिक रूप से ना करें।
तो जातीय आधार पर होना चाहिए?
हो सकता है।
चलिए कुछ लोगों से और बात करते हैं। आपको क्या लगता है कि यूपी में भी ये कानून लागू होना चाहिए, आरक्षण का लाभ जो सामान्य वर्ग के कमजोर लोग हैं उनको मिलना चाहिए?
मेरे हिसाब से तो आरक्षण सही है। एक हिसाब से अगर जैसे सबको मिल रहा है तो सामान्य वर्ग क्यों इससे छूटे। अगर जैसे O B C, S C, S T लोग रिजर्वेशन का अगर फ़ायदा ले रहे हैं तो हमारे हिसाब से जनरल को भी मिलना चाहिए। लेकिन जो इस समय सरकार ने अगर इसको लागू किया है तो इसकी बड़ी वजह है कि अभी जैसा कि आपने देखा होगा कि मध्य प्रदेश और इस सब तीन चार जगह राज्यों में बड़ी हार हुई है, तो सवर्णों का गुस्सा साफ उसमें दिखाई दिया। शायद इसी वजह से अभी सरकार ने दस परसेंट आरक्षण जो कि जनरल को देगा है, जिससे दो हज़ार उन्नीस में उनको फ़ायदा हो। लेकिन एक हिसाब से अगर आरक्षण देना ही है तो इसकी कुछ सीमाएं कर देनी चाहिए। जैसे अगर आर्थिक रूप से करें तो करीब चार लाख के आसपास, जैसे जो आठ लाख की सीमा की है वो काफ़ी ज़्यादा की है, इसको थोड़ा कम करना चाहिए ताकि मतलब जो जो जिनको ज़रूरत है बस उनको ही आरक्षण मिले।
आप आपसे जानना चाहेंगे, आपको लगता है यूपी में लागू होना चाहिए जल्द?
जल्द पहले लागू होना चाहिए था, क्योंकि इस समय चुनाव आने वाला है, तो उसके हिसाब से ये गलत है, गलत छवि पहुंचेगी चुनाव के हिसाब से।
आठ लाख की सीमा ज़्यादा है। तो आप देख सकते हैं लखनऊ विश्वविद्यालय के छात्र हैं जिनका कहना है कि जिस तरीके से आरक्षण का कानून लाया गया है, आरक्षण का कानून महज जो देखा जाए तो चुनावी स्टंट ज़्यादातर लोगों का कहना है, जबकि कुछ लोगों का कहना है कि इसमें जो आर्थिक आधार पर जो आरक्षण दिया जा रहा है इसमें जो सीमा है सीमा कम की जानी चाहिए। आठ लाख बहुत ज़्यादा होते हैं, चार लाख के आसपास की सीमा तय की जानी चाहिए जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फायदा हो सके। कैमरामैन राजेश पांडे के साथ उमेश पाठक, ABP news, लखनऊ।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।